हेलो बच्चों, ये देखिए phase twelve phase twelve selection post SSC का जो है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आज 26 तारीख को निकल आया था। अब इसमें आप देख लीजिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपने ग्रेजुएट किया है तो भी आपके लिए वैकेंसी है, आप टेंथ पास हैं, ट्वेल्थ पास हैं तो भी आपके लिए वैकेंसी है, ठीक है। अब इसमें देखिए लास्ट डेट जो है वो ध्यान रखिएगा 18 मार्च है, लास्ट डेट 18 मार्च है और इससे पहले आपको इसमें ऑनलाइन आवेदन कर देना है। अब इसमें मेन चीज़ आप ये देख लीजिए कि इसका पैटर्न कैसा रहेगा, क्या पैटर्न आएगा एग्ज़ाम का और कौन सी बुक आप ऑनलाइन लेके अपनी तैयारी घर बैठे कर सकते हैं वो भी समझ लीजिएगा। और इसमें कितनी वैकेंसी है वो आपने थंबनेल पे देख लिया होगा, टोटल दो हज़ार उनचास वैकेंसी इन्होंने निकाली है और किस विभाग में कितनी वैकेंसी है, ठीक है, डिपार्टमेंट का नाम और कितनी वैकेंसी है वो सब आपको यहाँ पता चल जाएगा। तो ये देख लीजिएगा आप नोटिफिकेशन। एज लिमिट की बात करें तो देख लीजिए, अगर आप एस सी एस टी हैं तो आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा, ओबीसी को तीन साल का रिलैक्सेशन मिलेगा, P W B D candidate को दस साल का रिलैक्सेशन दे रहे हैं ये। वहीं आप अगर ओबीसी में P W B D candidate हैं तो तेरह साल का आपको मिलेगा, आप एस सी एस टी में अगर P W B D candidate हैं तो आपको पंद्रह साल तक रिलैक्सेशन मिल सकता है। अगर आप विडोज़ हैं, डाइवोर्स वुमेन हैं या न्यायिक रूप से अपने पति से अलग रहती हैं तो आपको पैंतीस साल तक एज है आपकी, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और अगर आप विडो हैं, डिवोर्सी हैं और एस सी एस टी हैं, अगर आप एस सी एस टी की विडो हैं तो आपको चालीस साल तक की छूट दे रहा है एसएससी। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा, किस कैटेगरी में आप लोग हैं उस हिसाब से आप लोग इसमें भर सकते हैं। अब इसकी हम लोग बात करते हैं एग्ज़ाम पैटर्न कैसा रहेगा, इसमें क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, ठीक है, और वैकेंसी किस विभाग में कितनी वैकेंसी है ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया, वहाँ से जाके आप लोग पढ़ भी सकते हैं इसको। बहुत बेहतरीन जॉब निकली है ये ट्वेल्थ पास वालों की, ग्रेजुएट वालों के लिए और टेंथ पास वालों के लिए, ठीक है। अब इनका ये देख लीजिए जो इनका स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन यानी कि एग्ज़ाम पैटर्न है, तो देखिए there will be three separate computer examination होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप, ठीक है। और मैट्रिकुलेशन यानी टेंथ पास वालों के लिए अलग होगा, हायर सेकेंडरी ट्वेल्थ पास वालों के लिए अलग पेपर होगा और ग्रेजुएशन लेवल या इससे ऊपर वाले लेवल वालों के लिए अलग ये पेपर करवाएंगे। और इसमें निगेटिव मार्किंग ये रख रहे हैं जीरो पॉइंट फाइव की, ठीक है, जीरो पॉइंट फाइव की अगर निगेटिव मार्किंग रख रहे हैं, साठ मिनट का ये पेपर होगा, ठीक है, एक घंटे की अवधि का पेपर होगा। इसमें जनरल इंटेलिजेंसी से पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पच्चीस पचास मार्क्स के। जनरल अवेयरनेस से पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे पचास मार्क्स के। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे पचास मार्क्स के।
इंग्लिश लैंग्वेज बेसिक नॉलेज से 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 50 मार्क्स के। डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक डाल दिया, वहाँ से लास्ट ईयर जो paper आए थे, कैसे paper आए थे, वो solved paper आपको मिल जाएंगे, बुक मिल जाएंगे, आप उन बुक को देख सकते हैं, घर बैठे मंगा सकते हैं, ठीक है। अब इन्होंने पूरा सिलेबस भी दे रखा है, मैट्रिकुलेशन लेवल पर क्या पूछा जाएगा, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आएंगे, और Higher Secondary लेवल पर क्या पूछा जाएगा, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आएंगे, उसी तरह ग्रेजुएट लेवल पे। तो पूरा आप लोगों को सिलेबस भी मिल जाएगा यहाँ से। अब आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाके बुक देख लीजिए, बेस्ट बुक है, बेस्ट एग्जाम होंगे, प्रीवियस ईयर के एग्जाम paper भी आपको यहाँ से मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये पूरा है। अब ऑनलाइन एप्लीकेशन में अगर आपको कोई इशू आता है किस तरह किया जाएगा तो आप लोग मैसेज कर देंगे। अगर आप लोगों को दिक्कत लग रही है ऑनलाइन एप्लीकेशन में तो आप लोग मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। अब वैकेंसी की अगर बात करें इसमें तो वैकेंसी दो हज़ार उनचास वैकेंसी बेहतरीन वैकेंसी है। और ये एसएससी वगैरह के paper हैं, इनमें आउट होने का भी डर नहीं होता है, ये ना लीक होते हैं ना आउट होते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के paper हैं ये, ठीक है। चैनल पर पहली बार आए और आपको लगता है जॉब और करियर से रिगार्डिंग ऐसे अपडेट आपको रेगुलर बेसिस पर मिलते रहो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।